सस्रिकाल दोस्तो, स्वागत है तुदा साड़े चानल थे आज अपड़ डिसकस करांगे के दंदा नू घिसने दे किन्ने किन्ने प्रिकार हुन देने किस तरह दांत घिसे जां देने ते अधे लिग जड़ा साड़ी क्लासिफिकेशन है यह ज़िप्रकार है गेने वो तीन तरह दे हैं जादा तर पहला होंदा है abrasion दूसरा attrition ते तीजा होंदा है गा erosion सबसे पहले आपा डिसकस करांगे abrasion नो हुन abrasion इच की होंदा है कि जड़े साथे दांथ हेगे ने उस दे उपर दी परत गिस जान दी है उस दे जड़े कारण रहन दे हैं वो बाहरी कारण रहन देने जैसे की hard tooth brushing हो गया अगर असी बहुत ही जोड लगा कर brush कर देने या घिस देन देने साथे दांदा नो ते उस दे कारण साथे उपर दी layer खराब हो सकती है दूसरा कारण होंदा है कभी-कभी जे रहा देखा गया है वो है pipe smoking हुन pipe smoking इच जेड़े लोग pipe smoke कर देने ओनों pipe नो दबान देने दंदा दे बीच ते उस दे कारण उना दे दांद खराब हो सकते इस तो लावा कुछ occupational hazards भी है जेवें की कोई cobbler हो गया, mochi हो गया या carpenter हो गया, जेड़ा woodwork दे काम कर देने, उना नो अपने दो दंदा दे बीच में pin दबाने दी आदत हों दी है तो ओ भी साड़ी दंदा दे abrasion cause कर सकते इस तो अलावा कभी-कभी देखा गया है कि female इच bobby pin जेड़ा साड़ा hairpin हों दे bobby pin आपा आगे वाले दान तो टिक करके उन्हों खोल देने तो ओपी जादा कर रहा जान दा है जादा समय तक तो नौचिंग कर देने साड़े दान दे incisal surface ते ते ये सारे कारण तो तो ते गे abrasion ते हों जान लें दे दूसरा कारण जो की होंदा है attrition वाली समस्या देविच की होंदा है कि साड़े जोड़े दात है वो घिसने लगदे है पर उस दा कारण होंदा है दात से दूसरे दात का improper contact दा होना हुन ए के वे के वे हो सकता है सबसे commonly देखिया गया है कि bruxism यानि कि unconscious grinding of teeth कुछ लोगों नो आदत होंदी है कि जब वे सो रहे हैं या अन जाने में वो अपने दोनों दान्दानों घिस देने या फिर clenching दान्दानों इस तरह से मीचना या इस तरह से जोर से बंद करना एवी लोगे unconsciously कर देने एक ही कर दे साड़े जड़े incisal surface ने दान्दा दा दा दो surface जड़े आपसे टकरान देने ओ घिसने चुरू हो जान देने ते साड़ा dentine यानि yellow color दी जो पराते दान्द दी ओ दिखने लग जान दी है इस तो अलावा कुछ लोगों इस देखा गया जिड़े weight lifter ने जादा weights उठाने उंदेने ओना दे भी weight lifting करते वक्त दान्द कसे जान देने आपसे तो वी दान्द से दान्द टकराते वक्त उना दे abrasion या जो attrition है साड़ा ओ हो सकता है सो यह सारे काड़नते हो गए abrasion दे उस तो अलावा नेक्स साड़ा जिड़ा है कंडिशन हो है erosion होन इरोजिन इच की होंदा है के chemical दी वज़ा तो जिड़ा साड़ा दान्द है उस दे उपर दी परत जड़ी है ओ घिसी जान दी है होन इदे extrinsic ते intrinsic दोनों causes रह सकते हैं extrinsic इच आन्दा है कि बाहरली कारण दे करके जिवें आपका अगर acidic beverages ले रहे हैं कोई Coca-Cola ले रहे हैं फ्रूट जूसेज ले रहे हैं अगर अगर बहुत जादा कंजम्शन कर रहे हैं सेवन कर रहे हैं तो उदे करके भी हमारी जी उपर दी लेयर है दंती उन डामिज हो सकती है इस तोलावा जीड़े साथे intrinsic causes हैं उसे आजानदा है acidity होना कुछ लोग होंदे हैं जिननों GRD दी condition होती है जिसनों अपा कहते हैं gastroesophageal reflux disease ते जाब जिन पेशन जादा बंदा है उना दे मुँच भी ते जाब आनदा है उस दी समस्य इतनी जादा हो जानदी है कि बार जागरम भी लगने लग जाता है तो अगर एमें कोई भी दिक्कत किसी नों होंदी है या आपके आसपास किसी नों होंदी है तो आप बैटर रहेगा कि उन्हों किसी dentist नों जरूर दिखाएं